मराठा मंडल ने दिल्ली का तख्त फोड़ा जहां पे औरंगजेब बादशाह बैठता था।
श्रीमान श्रीकांत देवेंद्र जोशी जी, आपने पुणे विश्वविद्यालय से अपनी पढ़ाई करी है। आप अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के भी कार्यकर्ता हैं, तृतीय वर्ष शिक्षित कार्यकर्ता हैं और एनडीए और सीडीएस जैसी स्पर्धा परीक्षा का लेक्चर भी देते हैं। और आप उस महाराष्ट्र से आते हैं कि छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम तो हम सब लोगों ने सुना ही होगा, चाहे हम कितने भी इंडिफरेंट हों, क्योंकि उस व्यक्ति की कीर्ति ऐसी थी। तो मैं श्रीकांत जोशी जी से आग्रह करूंगा आएं और हमें कुछ मराठा इतिहास के बारे में बताएं। श्रीकांत जी सर।
धन्यवाद। हमारी शुरुआत जो है मराठा इतिहास की, तो मैं बहुत इस पुस्तक में क्या है वो बताने वाला हूँ और किसकी आवश्यकता है। मीनाक्षी जी है, डॉक्टर मीनाक्षी जी, तो मैं बहुत छोटा हूँ फिर भी शुरू करेंगे। प्रतीपचंद्र लेखे व वर्धिष्णु विश्ववंदिता शाहसुन शिवसैषा मुद्रा भद्राय राजते। अर्थात छत्रपति शिवाजी महाराज की यह राजमुद्रा है, वो जो जनता है, रयत है, उनके कल्याण के लिए है और उनकी यह राजमुद्रा ऐसे ही प्रतीप चंद्र लेखे व जैसे चंद्र रहता है, चांद रहता है, वैसे ही बढ़ते जाए। छत्रपति शिवाजी महाराज कुछ नहीं होते तो अच्छे इंजीनियर होते, क्योंकि उनके हर एक फोर्ट में कुछ अलग है। मैं इसलिए ये बता रहा हूँ, महाराष्ट्र में, पूरे भारत में अभी एक ट्रेंड चल रहा है कि जो प्रतिभाशाली स्टूडेंट्स होते हैं, ये सारे स्टूडेंट इंजीनियरिंग या मेडिकल को जाते हैं और उस वजह से सुमार दर्जा का इतिहास जो है वो लिखा जा रहा है और उसका परिणाम यह है कि हम अपना गौरवशाली इतिहास भूलते जा रहे हैं। पैसों के लिए जो इतिहास लिखते हैं, अपने नाम के लिए जो इतिहास लिखते हैं, वो ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। उसके वजह से हमें अच्छे लोगों की आवश्यकता है जो इतिहास का पुनर्लेखन करे। ऐसे पीएचडी होल्डर्स चाहिए जो एकेडमिक में काम करें और अच्छा इतिहास जो है लिखा जाए, जिससे हमारा गौरवशाली इतिहास आगे बढ़े।
अभी हम इस पुस्तक में जो क्या है वो तो आप पढ़ेंगे कि हमारे छत्रपति शिवाजी महाराज जो है वो साक्षात ब्रह्मा, विष्णु और महेश के रूप थे। जैसे महाराणा प्रताप भी थे, उसी वंश से छत्रपति शिवाजी महाराज थे। ब्रह्मा यानी निर्मिति, छत्रपति शिवाजी महाराज ने स्वराज्य की निर्मिति की। भगवान विष्णु की तरह हिंदुओं की रक्षा की और तांडव करते हुए शिवजी की तरह इस्लामी सत्तों सत्ता का विनाश किया। यह छत्रपति शिवाजी महाराज का वैशिष्ट्य था और उनके ही मार्ग पर उनके जो पुत्र थे धर्मवीर छत्रपति संभाजी महाराज। अभी बलिदान मास चालू है, महाराष्ट्र में लाखों युवक उपवास करते हैं। 40 दिन जो यातना जो है संभाजी महाराज ने जो यातना जो है उन्होंने भोगी है, उन्होंने जो यातना जो है वो अनुभव की है, उसका थोड़ा सा भी जो कण है तो वो हमें मिले या उसका अनुभूति हो, इसलिए लाखों युवक महाराष्ट्र में 40 दिन का कड़क उपवास करते हैं। तो उसे बलिदान मास कहते हैं। अमावस के दिन यानी वर्ष प्रतिपदा के पहले पहले वाले दिन वो उपवास जो है वो खत्म होता है, वर्ष प्रतिपदा के दिन छोड़ा जाता है। तो धर्मवीर छत्रपति संभाजी महाराज का बलिदान यह चैतन्य देने वाला था, वो दुखद घटना नहीं थी, तो वो चैतन्य घटना थी, क्योंकि जब छत्रपति संभाजी महाराज का बलिदान हुआ तब लाखों युवक खड़े रहे। हमारे मराठों को, हमारे मराठों के राजाओं को खत्म किया आपने, उस उनका बलिदान हुआ। अब हर एक युवक में, हर एक बालक में, हर एक स्त्री में, हर एक महिला में, हर एक बालिका में छत्रपति संभाजी महाराज रहेंगे, ऐसा महाराष्ट्र ने उस दिन सोचा और औरंगजेब को महाराष्ट्र में बुलाया और उसको खत्म किसने किया? उसको खत्म वो खुद नहीं मरा है, वो जर जर करके मरा है। और एक महिला जो छत्रपति शिवाजी महाराज की बहू थी, उस उन्होंने औरंगजेब को महाराष्ट्र में खत्म किया है। उनका नाम था छत्रपति महारानी ताराबाई।
उसके बाद महारानी ताराबाई के बाद जो है वो प्रथम बाजीराव, बालाजी विश्वनाथ, नाना साहेब पेशवे, इन्होंने जो है छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्य है वो साम्राज्य बनाने की कोशिश की। पुणे में एक गढ़ है, उसका नाम था है लोहगढ़। लोहगढ़ में छत्रपति शिवाजी महाराज ने जल व्यवस्थापन उनका बहुत अच्छा था, उसके ऊपर एक अच्छी पूरी बड़ी किला किताब लिखी जा सकती है। तो एक अष्टकोनी यानी शिवाजी महाराज की राजमुद्रा है, तो उसकी तरह अष्टकोनी एक तालाब बनवाया था लोहगढ़ पे। उसके बाद प्रथम बाजीराव पेशवे जो थे उन्होंने सोलह कोनी, सोलह कॉर्नर जिसे कहते हैं, अष्टकोन है ये, एट कॉर्नर्स, वैसे सोलह कॉर्नर वाला बड़ा तालाब उसी लोहगढ़ पे बनवाया और जनता को संदेश दिया, छत्रपति शिवाजी महाराज का स्वराज्य अभी साम्राज्य बनने जा रहा है। यह उसका वैशिष्ट्य था। प्रथम बाजीराव पेशवे जो थे उनका वैशिष्ट्य था। वो जो शनिवार वाड़ा बना है, एक अलग बात बताता हूँ। तो जनरली जो खरगोश जो है वो खरगोश के पीछे कुत्ता भागता है, शिकारी कुत्ता। लेकिन शनिवार वाड़ा ऐसी जगह पर बांधा गया जहां पे खरगोश पीछे भाग रहा था, शिकारी कुत्ता उसे उससे डरकर आगे भाग रहा था। ऐसी जगह पे प्रथम बाजीराव ने, उन्होंने सोचा ये कुछ जगह अद्भुत है, और उन्होंने जो शनिवार वाड़ा है उस जगह पे बनाना शुरू किया। लेकिन बनाते वक्त उसका जो पाया है, जो बेस जो है, तो बेस जो है बनाते वक्त उन्होंने क्या किया है, आदिलशाही सरदार जो थे, मुगली सरदार तो थे, जो थे, छत्रपति शिवाजी महाराज का महल था लाल महल, वो लाल महल उन्होंने पूरी तरह से डिक्लाइन किया था। तो उस लाल महल से मिट्टी जो है प्रथम बाजीराव ने वो एक टोकरी में ली, पाँव में चप्पल नहीं थी, और सर से वो जो मिट्टी है वो शनिवार वाड़ा का जो बेस बना रहे थे उसमें डाल दी और संदेश दिया, दिया कि हम अब छत्रपति शिवाजी महाराज का स्वराज्य साम्राज्य जो है वो बनाने जा रहे हैं। और सारे मराठा साथ में आए, मराठा मंडल बना और उस मराठा मंडल ने दिल्ली का तख्त फोड़ा जहां पे औरंगजेब बादशाह बैठता था।
और तख्त फोड़ा नहीं, ऊपर हिंदुओं का भगवा रहता था, नीचे बादशाह बैठता था और सारे निर्णय जो है वो पुणे दरबार में लिए जाते थे, हिंदू लेते थे और वो अप्लाई करते थे बादशाह। वहाँ बादशाह कौन बैठेगा वो पुणे जो है वो डिसाइड करता था। तो ऐसा हमारा गौरवशाली मराठाओं का इतिहास है। इस पुस्तक को आप पढ़िए और इस पुस्तक से हम हिंदुओं को, हमारी अगली पीढ़ी को बहुत प्रेरणा मिलेगी। और मैं आप सबसे हर जगह पे मैं यही कहता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपके बेटे को इंजीनियर बनाए, लेकिन उसको इतिहास का अभ्यासक भी बनाए, वो अच्छा इतिहास लिखे और वो इतिहास हमारे आगे के पीढ़ियों को जो है वो जाए। धन्यवाद।